गोली मज चलाना यह हमारा आदमी हो सकता है ठीक है सर डिल्लूलू हाँ मैं हूँ शुक्र है आप लोग आ गए ओके चलो यहां से निकलते हैं नहीं हम अभी नहीं जा सकते क्यों क्या मतलब है तुम्हारा दो बंदी युद के पुराने चैप शैक में है जंगल के अंदर एक जपैनी कैदी भी है मैं हर रोज देखने आता था कि आप लोग आये या नहीं हमें चलके उन्हें छड़ाना होगा ठीक है हम उन लोगों को बचा कर यहां से निकल जाएंगे हमें कर दो कर सकत रो प्रॉप्रीद। तुमने मुझसे जूटका। लुइस को वह जिन्दा चाहिया था। अगर मैं सो गया तो तुम मेरा माल चुराकर उसे धुए में उड़ा दोगे। और निप को मार दोगे। तुम किसी के भी सगे नहीं हो सकते हो। तुम अब क्या करोगे बताओ। क्या तुम रीडिया ठीक करोगे और हमें नहीं बताओगे। मैने तुम पर एहसान किया बेवकुफ मैने तुम्हारी चान बचाई है। मुझे कोई परवान नहीं उन पागल कमीनों की मुझे कोई फर्क ने पड़ता हूं उनकी चीहों से आई मेड़ चॉइस काबॉय इन जापानियों की तरह अगर तुम भी चल नहीं सकते तो जाकर कमरो और यह चल नहीं सकता था और वैसे भी लोईस को यहां से गए घंटो हो गए और पता नहीं वो वापस लोटे कभी यह ने तुम सब एक जैसे हो सिर्फ अपने बारे में सोचते हो अब मेरा क्या होगा अगर मैं नहीं चल पाया तो मैं भी मरूँगा मुझे छोड़ कर चले जाओगे तुम अमेरिकन सिर्फ इतना ही बन सकते हो क्यापिटलिस्ट गैंस्टर्स और कावबोईज कावबोईज और कैंस्टर्स वैसे इन जैसे लोग तुमें बचाने के लिए बोट से आ रहे हैं हम बीच की तरफ जाएंगे वहाँ से राफ में बैट कर वापिस सब में जैप को क्या हुआ वो मर चुका है क्याप्टन लेकिन तुम इनके कोंटाक्ट में के से आ गए मैं उनसे कुछ टाइम पहले बीच पर मिला था मेरे C-47 के गिरने के कुछ दिन बाद उनका प्लेन क्रैश हो गया था मैं उस जगह के ऊपर उडान भर रहा था जब मैंने उन्हें हार्बर पर साथ देखा जैसे हम करीब गए उन्होंने हम पर हमला कर दिया और हम नीचे गिरने लगे और मेरा को पाइलिट जैप के हाथों मारा गया कैप्टन हमें ये खबर हेड़कॉर्डर्स तक पहुचानी होगी कैप्टन उसके पास कुछ नहीं है साथ में किसकी वोड़ो थी एक जैब डेस्ट्रॉयर और एक जर्मन यूबोट यूबोट और यहाँ जर्मन साउथ पासिफिक में कर क्या रहे है कैप्टन यहाँ पहुचने से पहले ही उनका फ्यूल खत्म हो जाएगा मुझे प्रजिडेंट रूसवल्ट से सीधे सी वाइपर को वहाँ भेजने का आदेश मिला है ये एक जरूरी मिशन है चीफ जब तक ये खबर बाहर नहीं आ जाती किसी को भी विश्वास नहीं होगा कि जर्मन ऐसा कर सकते है चीफ ग्यलहर और आप बापस बोट में चले जाएं लेफटनिन लुइस और मैं इस आइलेंड का मुवाइना करेंगे काप्टन अच्छा होगा अगर आप चले जाएं और मैं यहाँ पर रुख जाओ ये बहुत रिस्की है सर और सर ये एक्जेक्स का पहला टूर है पंडूबी पर वो एक सर्फिस वेसल सेलर था सर चीफ मैं चाहता हूँ आप और गैलहर बापस बोट में चले जाएं येस सर चीफ क्या अपनी राइफल देंगे हां बिल्कुल तुम मेरे भाई जाक केनन को तो जानते ही होगे वो नेवी पालिट है एक एयर हॉक का दो साल से वह एम आइए है माफ कीजिए चीफ ये नाम सुना नहीं मैंने लेकिन आप अपनी राइफल देंगे हाँ, क्यूं नहीं? ध्यान से सुनो चीफ येस सर एक सो अच्छा आदमी है, तुम उस पर भरोसा कर सकते हैं उसे बताओ यहाँ पर क्या हो रहा है लेकिन किसी और को पताना चले तुम्हें आफिसर कटर पर नज़र रखनी है उसके उपर काफी इल्जाम लगे है येस सर यहाँ की पोजेशन रेडियो पर रिपोर्ट करो हमारी मुलाकात कल होगी कल सुबह तीन बजे बीच पर अगर हमारी मुलाकात ना हो सकी तो ये खबर सब पैक को दे देना और यूबोट पर मैं फिर से दोराता हूँ यूबोट पर हमला नहीं होना चाहिए जब मैं वापस आऊँगा तब हम उसे मूँ तोर देवाब देने ये मेरा ओर्डर है अमाई क्लियर? बिल्कुल क्लियर है सर ये प्रिज है राफ्ट हमारी स्टार बोट साइट से सौ याड दूर दिख रहा है सर डिस्ट्रॉए 4000 तूर है परिटार 1,2,0 कौन ब्रिज, रेडार डिस्ट्रॉए को 4000 की दूरी से पकड़ सकता है परिटार 1,2,0 अपने पोजिशन को स्थिर रखो हम उनको लेकर आ रहे हैं डुक्की के लिए तैयार हो यह एक्सो भी ना यह एक्सो अम सबको मरवाएगा राफ्ट के कुछ लोगों के लिए अम पूरी बोड को खत्रे में निदाल सकते उस राफ्ट में कैट्टन सबा रहे नीचे देखो प्रिज क्लियर करो डाइव डाइव आपका स्वागेत है चीफ मगर यह कैट्टन का है दुश्मन की जासू सी पर उसे गहराई तक लिए जाओ और ट्यूब एक दो तीन गहराईयों तक टापिट और रूम फ्लाट ट्यूब वान टू और त्री ट्यूब एक दो और तीन भर चुक है चीफ बो के एंगल है टू फाइव बेरिंग माक वान वान टू सब बढ़ो टू थर्स बाहर के दरवाजा खोलो वो आगे बढ़ रहे है सर सिक्स्टिटी रिपोर्ट ट्राक का क्या स्टेटस है वान जिरो फाइव मैं फाइनल बेरिंग देता हूं फेरो ओपर के ओर जाएगे अप सकॉप बाहर का दरवाजा खोलो स्टेंद बाइ 2, 1, 2, 1, 3 2, 1, 2, 3 तयार करो फाइनल बेरिंग माक 1, 0, 0, 7 क्या हमला कर दे 2000 यार्ड अभी दुश्मन हमारे निशाने पर है हमें हमला कर देना चाहिए एक हजार पांसो याट सर सर हम उससे हारने वाले हैं मैं उसे सुन सकता हूँ सर वो हमारे उपर है उन्होंने हमें देख लिया हमें हमला कर देना चाहिए अब हमें भागना होगा उसे 350 की गहराई मिले जाओ इस बोट को 300 फीट तक और नीचे लेके जा सकते हैं 250 फीट उसे सकता है जाओ चाहिए जाओ क्या होगा 300 फीट मिल्वी बार तिमें क्या तो मुझे सुन भारे हो चीफ यह जवाब नहीं दे रहे हैं यह भी होश हो गया है लेकिन यह जल्दी ठीक हो सकता है हमें इसे हैड़कोर्टर लेके जाना होगा वागई तो फिर कमांड मुझे समालना होगा 325 फीट हमारा नुकसान और दबाफ बढ़ रहा है क्या हमें 325 पर जाना चाहिए सर चीफ उसे 350 फीट तक लेकर जाओ और सारे एंजिन्स बंद करो शान्त होकर इंतजार करेंगे और फिर मैं उन जैब ट्यूब्स को दिखाता हूँ कि हम क्या है जीत तो हमारी ही होगी डॉक्टर डॉक्टर क्या कभी तुमारी पोस्टिंग इवली में हुई है नई आगे रिवली में ऐसा क्या है औरते हैं वहाँ औरते हैं लंबे काले बाल काली आखें और वो महकती हैं नारियल और खूपसूरत फूलों की तरह उन्होंने मुझे एक बार बताया था उन्हें सब कुछ पता है कैसे एक आदमी को खुश रखा जा सकता है तुम उनके चक्कर में सब कुछ बोल जाओगे फिर चाहे वो एक पल के लिए क्यों न हो हेई मेरी हार्मोनिक अखाए हेई मैंने सुना है वो जगह बहुत ही खतरनाक और डरावनी है और वहां जाना पागलपन है तुम अपना मूँ बंद रखो सच कहता हूँ मैं तुम्हें इतना मारूंगा मार मार के तुम्हारी ऐसी हालत करूँगा कि आइंदा कुछ बोलने लायक नहीं बचोगे और लाइफ में कोई टेंशन नहीं बस खाना, सोना, तैरना और बीच पर लेटे रहना और अपनी वाइफ के साथ धेर सारी प्यारी प्यारी बाते करते रहना मैं ठीक सा सो नहीं पा रहा हूँ इसलिए इस मानसिक तनाव से बाहर आना अपने आप में कमाल का एसास है हेई ग्रीस, हेई सुना तुमने मैंने क्या कहा बिल्कुल तुम्हारी उस शायरी की तरह तुम शायर नहीं हो, समझे बारतीमियो, हेई हेई, बारतीमियो ये स्मेल ये स्मेल तो ग्रीस की मोजे से भी ज़्यादा गंदी है अपना मुँ बंद रखो समझे बारतीमियो, यार तुम इसे कहीं और क्यों नहीं ले जाते ये स्मेल मुझसे बिल्कुल बरदाश्ट नहीं हो रही है वो ठीक है रहा बारतीमियो ये भयानक है ये उसकी इसससे भी गंदी है तुम इसे टॉपिड और उम क्यों नहीं ले जाते नहीं उसे शिप के किणारे पर ले जा मैं उसे इलाने ज़़ता हूँ के, समझो बात को तो फिर तुम इसे अपने कॉटर में क्यों नहीं ले जाते क्या तुम लोग थोड़ा अपना मूँ बंद रखोगे भूल जाओ उसके बारे में ये एक स्मेल है ऐसी स्मेल कहीं बार आएगी और कुछ दिनों में तुम्हें इसकी आदत पढ़ जाएगी जैसे तुम्हारी तन की दुरगंद हो बारती में हमें उसा चुप कराना होगा शांत हो जाओ सब ठीक हो जाएगा ये टिन हमें एक ही बार में उपर ले जाएगा सुनो सुनो आराम से आराम से मैं वो आवाज सुन सकता हूँ कोई बात ने वो तेज हो रही है तुम ठीक हो जाएगा इससे चुप कराना होगा यार चुप हो जाओ अब चुप कराओ पारती में हो तुम्हें उसके पैर का कुछ करना होगा ये चुप हो जाओ दोस्त प्रश। दोक्टर वो किया है वो एक हटी है कुछ समझे क्या लगता वो गैंग्रीन है पता नहीं मेरे विचार से एक ट्रॉपिकल इंफेक्शन है वो आगए ब्रेस बारती में हो तुम्हें से चुप रखना होगा यह बहुत अखलीप में है और पैर? ठीक नहीं है और ग्रे भी ठीक नहीं लग रहा है शेल शॉक मैं सास नहीं ले पार हो मैं सास नहीं ले पार हो अराम से अराम से अराम से अराम से ठीक हो जाएगा बिल्कुल ठीक हो जाएगा अराम से अराम से अराम से सब ठीक हो जाएगा किना ना राम से ओकें ऐक और के जट ठीक होझा सब और हमसे सबफिरो से क्या तुमूर that का और क्या तुमुच कहा कि मैं ठीक नहीं हो cater appropriately of the Mens ऑनकी Noänder कर सकता है अराम से सब ठीक हो जाएगा मुझे भी कभी तुफान पसंद नहीं थे मेरा भाई जैक ऐसा करता था वो हमेशा मुझे जड़ाता था उसे तुफानी बिजलियां पसंद थी कोई बात नहीं सुनो फ्रेट तुम्हें हिम्मत रखनी होगी यह गुजर चाहेगी ठीक है मेरे पास जैक के साथ वाली एक फोटो थी वो दो साल से ला पता है हो सकता है तुमने देखाओ तुम्हारा परिवार है? एंग्लेंड एक भाई जंग में नहीं एक बैन बैन जमने एसस के लोग ने उसकी चांद ले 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 यह वो एक जासूस थी जासूस? वो और उसका पती फ्रेंच इंडर ग्राउंड में काम करते थे उन्होंनों से भी पकड़ लिया क्या तुम्हेरे भाई के बारे में पक्का हो? वहां रेल रूट पर ज्यादा तर बेडिश हैं कुछ दच हैं और कुछ होसिस हैं और वहां कोई अमेरिकन नहीं है क्या यह पाइलट था? येस उसका प्लेन वो कहा है? न्यू कि नहीं उन्ने सोब्यालेस उन्ने सोब्यालेस बेट से पूछ कर देखो क्या तो मुसे जानते हो? क्या तो मुस रेडियो को ठीक कर सकते हो? शायद हाँ या ना? हाँ चलो शाक में वापस चलो और रेडियो ठीक करो हमें कुछ भी करके एक सो वापस ड्यूटी पे चाहिए अभी उसे आगात हुआ है मुझे उस पर कड़ी नजर रखनी होगी ब्रेड हैमरेच के काफी चांसे हैं उसकी यादाश भी जा सकती है खत्रा बहुत है पर ठीक हो सकता है हमें इंतिजार करना होगा उसका संतुलन विगड़ सकता है मुझे थोड़ा समय चाहिए शयद उसे भी देखो मैं जानता हूँ एक दू घंटे में 100 को तुम ठीक कर दोगे राइट नो चीफ ये बहुत सीरियस मामला है सीरियस ओ भारती में उसे सिर्प थोड़ी सी चोट लगी और सिर्दर्द है तुम उसे ड्यूटी पर जल्दी ले आओगे वो कमांड संभालने के लायक नहीं है चीफ और जब तक वो ठीक ना हो जाए मैं उसे नहीं छोड़ सकता ये तुम क्या कह रहे हो ये समय कोई हेटक्वाटर पर फॉर्म भेजने का नहीं है ये बोट बहुत ही खत्रे में है और कटर पर हम ये जिम्मेदारी नहीं दे सकते है मुझे यकीन है चीफ कि कटर बहुत ही काबिल साबित होगा भारते में वो कलपे पर नहीं है हम दोनों को ही पता है कि कटर खुद के पिता तक को धोगा दे सकता है आपका संसार आपका स्वर्ख हमें शक्ति दो ये खाना ये जीवन सब आपका दिया हुआ है हमारे पाप माफ करो जिस तरह तुमने सब के किये आपके बुराई से बचाओ ये ने सब आपका स्वर्ख हमें शक्ति दो ये खाना पंढुल ये जीवन सब आपका दिया हुआ हमारे बाप माफ करो जो नंने सबसमी हैं हमें बुराई से बचाओ हमें बुराहिए से बचाओ सब आप बहुत सुन लिआ व heck बहुत सुन लिए हैं वह तुम्हारा भगवां म मेरा नहीं है और वो सुन नेरा है नहीं वो सुन रहे हैं बस यह कोई परवा नहीं है तुम्हें विश्वास नहीं है ना अब नहीं रहा है हे किशाफस्की तुम्हें प्रे करना है तो करो हे परंबिता आप जो स्वर्ग में है आमें पहुजन दो हमारा चीवार अच्छा करो ये सब शांतिय से करो या भर कहीं और चले जाओ चुप रहो ये तुम्हारी बोट नहीं है तुम सिर्फ महमान हो अगर वो प्रे करना चाता है तो वो कर सकता है तुम कहीं और जा सकते हो मैं सोच रहा हूँ हमें जितनी भी मदद मिले वो ले लेनी चाहिए चाहे वो भगवान से ही क्यों ना हो अच्छे क्या लगता तुम्हें क्या मदद मिलेगी निकलो यहां से बहुत रुमेंटिक हो चलो कि शावस्की अपना प्रेयर करो हां प्रे करो जिन्दगी के लिए प्रे करो पर कुछी गंडों में तुम मौत की दुआ करोगे तुम गलत हो किशास्की मैं तुम से वादा करता हूँ हम सब यहां से सही सलामत वापस अपने घर जाएंगे समझ गए तुम बहुत हो गया तुम मुझे गुसा दिला रहे और बाकी सात्यों को भी हमको अपनी दागत बचा के रखनी है सास लेना मुश्किल हो रहा है चुपचप प्रे करो ओके और मैं ग्रीस से सहमत हूँ जितनी भी मदद मिले हम ले सकते हैं ग्रीस किशास्की के साथ जाओ और मिल्ची को ढूंडो ओके चीफ CO2 अब्जॉर्बेंट को बाहर निकालो और टॉर्पिडो रूम को साफ करो चलो मेरे साथ तो फिर बेट्स कैसा है फिल हाल तो ठीक है अभी कुछ कहानी जा सकता उसकी टांग मुझे खराब लग रही है मेरे क्याल से हमें मिस्टर बेट्स को सरफेश शिप पर भेजना चाहिए हम ऐसा नहीं कर सकते तुम्हें यहीं पर ऑपरेशन करना होगा तो क्या तुम्हें पता चला कि उसके पैरों को हुआ क्या है अलसर्स ट्रोपिकम क्या यह ट्रोपिकल अलसर है मैंने किताब में पढ़ा है चीफ हमारे सारे अंटिवाइटिक्स जंग के दौरान खराब हो गए हैं अब हमारे पास सिर्फ विटामिन्स बचे हैं उसका पैर किसी गीले गैंगरीन की तरह लग रहा है हमें ऑफिसर को अपरेशन के लिए त्यार करना होगा हो नई नई मैं उसकी टांग नहीं काट सकता मैंने यह सब पहले कभी नहीं किया है और मैं उसे टेबल पर मरता नहीं देख सकता तो फिर वो दर्द से मर जाए हैं ना क्या तुम उसकी आखरी उमीद नहीं हो तुम सच में यह कर सकते हो बिल्कुल नहीं सब ठीक हो जाएगा मैं ये नहीं कर सकता हो कि यहां नहीं इलाज की सुविदा ठीक नहीं है इंफेक्शन का खतरा हो सकता है उसे तुम उसे काम का बना सकते हो चीफ एम्टेशन के बारे में मैं ज़दा नहीं जानता और ट्रॉपिकल इंफेक्शन मैं इतना जानता हूँ कि टांग काटने के बाद मिस्टर बैट्स को और भी इंफेक्शन का खतरा हो सकता है क्या बोल रहे है डॉक्टर यह पहले मैं कट चुका हूँ बहुत सारे है और वो भी चिला रहे थे पता है पेंखिलर भी नहीं है पेंखिलर नहीं कसके उसके मुँपे बांदू बंबू को दान से दबा कर रखो ताकि उसकी चीखें पूरी तरह से तप जाए एक छोटे बच्चे की तरह वोक्ट सिगरेट यह क्या बखवास चीज़ है यह लोकल तमबाक हुए पूरी तरह से और्गानिक बहुत सारे रंग है और इनसे लेकर काला तक जितना गेर उसका रंग होगा उतना ही वो कड़क होगा ज्यादा इस्तिमाल करने से आदमी पैरलाइस्ट भी हो सकता है क्या तुमारे पास वोक्ट जिगरेट है नाई फ्रेटरिक मुझे तुमारी मदद चाहिए तुम लोगे ने टूल्स के लिए क्या यूज किया था कुछ भी नहीं क्या मतलाब है तुमारा जिस अंगोठे में अलसर था उसे कैचे से काटा गया बेना सुनन किये हुए और हमारी किसमत अच्छी थे हमारे पास एक डॉक्टर था बहुत यसा मज़दा डच और उसने क्या इस्तेमाल किया टेबल, नाइफ, स्कैलपल, फोर्सप्स का मुझे नहीं पता हमने मुझे होगे काटे का रेट्राक्टर के दर इस्तेमाल किया और हड़ी का क्या हड़ी काटने के लिए तुमने क्या इस्तेमाल किया हमने कुलाड़ी उधार मांगे थे बावर्ची खाने के पोचरों से और उन्होंने वो किसी कापेंटर से लिया था प्लीज मुझे तुमारी मदद चाहिए मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ बैट्स मर जायगा उस्तोमारी मदद के बिंदा नहीं कर सकता तुम्हें मदद करनी होगे केवल तुमने देखा की यह कैसे होताए मैं एक टूटा हूँ रेडियो बना सकता हूँ मैंने कहा न मैं कोई डौक्टर नहीं हूँ मैंने जिनकी युँ मदद कियी वह बच नहीं पाए तब से इन चीजों से मैंने خود को दूर रखा है वहाँ कैम में कम बिमारों को मैं जदा बिमारों से दूर रखता था क्योंकि जदा बिमारों लोग काम पर भेज़ दिये जाते थे, क्योंकि वो जानते थे, वो जानते थे कि वो मरने वाले हैं। बस हो गया। कोई आवाज नहीं होनी चाहिए। यूले तुमने क्या सुना। कोई आवाज नहीं आरी सर। वो डिस्ट्रॉय चला गया। लग रहा है चले गए होंगे। पर वो उपर हमारे इंतजार कर रहे होंगे। अगर हम अभी उपर गए तो हम मारे जा सकते हैं। इसलिए मैं काहूंगा जहां हम अभी हैं हमें वही रहना चाहिए। परिस्कोप की गहराई तक। अगर जा पानी उपर है वो उमारे टैंक के एर बबल्स देख सकते हैं। वो में चुटकी में खत्म कर देंगे। हम परिस्कोप की गहराई तक जा रहे हैं। सर, हमारा इस चार्ज में काफी नुकसान हो चुका है। क्या हम जल्दी तैर के यहां से निकल सकते हैं। हमें उस गहराई तक जाकर देखना होगा। पचपन फीट की गहराई तक ले चलो और देखना की रैंक टैंक को नुकसान ना पहुँचे। परिस्कोप की गहराई तक टैंक को सो पाउंड पर ब्लो करो। ब्लोइंग सिक्योड। नेगेटिव सी वाल्फ क्लोजड। परिस्कोप की डेथ है पचपन फीट। अब स्कोप। कोई दुश्मन नहीं दिख रहा। डाउन्सकोप। दूसरी बार जैपनिस चले गए। पर क्यों। शायद उने लगा कि हम चले गए। चीफ इसे उपर ले चलो। तुम दिन की रौशनी में उपर जाना चाती हो। मिलची, मुझे एक मेसेज मिला है। रेडियो रूम से अनाइडेंटिफाइड सिगनल जा रहे हैं। सर्, मुझे SJ रडार पर कुछ मिल रहा है। मियूली, क्या तुम मुझे बैचान सकते हो। यह हमारे खिलाफ हमला हो सकता है। सर्, एक रेडियो ट्रांस्मिशन है पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है। साफ साफ बताओ। कशास की क्या तुम समझ सकते हो। यह शायद जर्मन है। जर्मन सर्, यह जर्मन हो सकती है। जर्मन। मियूली, डिस्ट्रॉयर हमारे किस दिशा में है। सर्, रीडिंग है 065 दूरी। सर्, बस पास में है, यही कुछ 7000 यार्ड्स। चीफ, इस बोड को उपर की दिशा में ले चलो और डिस्ट्रॉयर की दूरी पर नजर रखो। लेकिन डिस्ट्रॉयर के पीछे जाना कप्तान के ओडर के सकत खिलाफ है। इस बोड को उपर की दिशा में ले चलो और डिस्ट्रॉयर से दूरी बनाये रखना। यह मेरा ओडर है। लेकिन कैप्टन ने मुझे मीटिंग पॉइंट तक बोजेशन बनाये रखने के लिए सकत ओर्डर्स दिये हैं। उपर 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 अब उपर ले चलो 055 अगर कोई बगावत की तो मैं तुम्हें निकाल दूँगा। कैप्टन ने मेरे सामने सक्त ओर्डर दिया था और मैं इसकी गवाई तुम्हारे कोट मार्शल के समय दूँगा। तुम मुझे धमकी दे रहे हैं। एक और गलती और तुम गए। मिल्ची, मुझे फॉवर्ड बैटरीस की जानकारी दो। मिन्यूवरिंग, मुझे फॉवर्ड बैटरीस की रिपोर्ट चाहिए। बैटरी लो है चीफ, हम अभी भी पानी बाहर निकाल रहे है। दिस्ट्रॉयर अभी भी 7000 याज़ पर है। मुझे नहीं लगता ये जगा बदल रही है। हमें कुछ ना कुछ करना होगा। दिस्ट्रॉयर पर नजर बनाए रखो। 055 की दूरी बनाए रखो। मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। और जे की कैप्टेन से मीटिंग 3 बजे करनी है और फोटोस कॉम सब पैक को देनी है। कौन सी फोटोस। उस आलेंड पर क्या हो रहा है। दर्वाजा खोलो। ब्रिज की तरफ बढ़ो। हो गया। मुझे फिर डिस्ट्रॉय एजे पर दिखा। अब ये 4000 यार्च पर है। सी वाल्व सिक्योर कर लिया है। डिस्ट्रॉय फिर दिखा 4000 गच की दूरी पर। रीडिंग 3 5 0 नीची जाने की तयारी करो। यहां नीचे की तरफ ब्रिज पार करो। नीचे, नीचे, परिस्कोप के डेप्थ पर ले चलो। और दूरी बनाऊ। चीफ हमें स्ट्रॉंग सिगनल मिल रहे हैं और मैसे जर्मन में है। हमें फिर से मैसे जा रहा है, इस बार सिगनल ठीक है। ठीक है चीफ, पेनिंसुला के पीछे क्या है। एक पुराना हारबर है, हमें पीछे मुड़कर पिछली पोजिशन मना लेनी चाहिए। डाउन स्कोप मैं एक बार और पूछ रहा हूँ चीफ, उस आइलेंड पर क्या है। एक पुराना हाबर, यहां पर एक बेगार बर्मा बड़फलाई है और एक उपकर्णों से भरा जोपड़ा है, जो शायद जपानी यूज करते हैं। और जाहिर है कैप्टिन भी। अब स्कोप डाउन स्कोप तुम जानबूच कर मेरे कमाज में दखल अंदाजी कर रहे हो। अब मेरी नजर के सामनी है एक जर्मन यूबोट और एक जैपनीज दिस्ट्रॉयर और पूछो क्या, मैं उनके पीछे जा रहा हूँ और जो रिपोर्ट में कौम सब पैक को दूँगा, वो डिस्ट्रॉय के डूबने की होगी। अब स्कोप उसका निशाना है पोर्ट नाइन्टी, रीडिंग, माग करो। रीडिंग 3-1-5 तुम इस जानकारी को सुमुद्र में नहीं डुबा सकते। जहाज को गुमाओ, हम इस जानकारी को खो नहीं सकते। दूरी, निशाने पर। दूरी, तीन हजार कज। डाउन स्कोप, दो तीहाई आगे बढ़ो। गति की दिशा 3-4-5 दो तीहाई आगे की तरफ। यह एक पागलपन है। पहले डिस्ट्रॉयर की बारी है, फिर यू बोट की। फ्लड ट्यूब्स 1, 2 & 3 और बाहरी दर्वाजे खोल दो। यह मेरा ओडर है चीफ। flood tubes एक दो तीन और बाहरी दर्वाजे खोल दो flood tubes एक दो और तीन बाहरी दर्वाजे खोल दो बाहरी दर्वाजे खोलते ही मैं reading बताऊंगो और भी हम shoot करेंगे अब scope reading, निशाने पर reading, 0, 3, 5 0, 3, 5, set उन्होंने में देख लिया, down scope, fire one fire two, दूसरा गया दूसरा fire नहीं हुआ, दूसरा खराब हो गया है, वो fire नहीं हो रहा fire three तीसरा गया, गयर आई में चलो और charge के लिए रिक करो उस पहली missile का time क्या है, पहली missile बाइस सेकेंड में हिट करेगी दूसरा टोर्बीडो बाहर नहीं निकल रही, वो ट्यूब में ही गरम हो रही है दूसरी missile ट्यूब में ही गरम हो रही है, पहली और तीसरी गरम है, बिलकुल सही है सर हम 200 फीट गहराई में है, हम सीधे निशाने बर है कोई सुझाव पहली missile आट सेकेंड में हिट करेगी क्या हम 200 फीट की गहराई से निशाना लगा पाएंगे दिस्ट्रॉयर एक हजार याट्स पर है उस तीसरी missile का टाइम क्या है, बताओ सर, तीसरी missile हिट करेगे इं त्री, तू, वान missile की टर्बाइन बंद हो गई है, सर इसकी तुम्हें वो हमारे बिलकुल उपर है, सर वो हमें ट्रैक कर रहे है क्या हम 200 फीट की गहराई से निशाना लगा पाएंगे वो हमारे नजधीकार है missile की टर्बाइन बंद हो गई है, सर missile अभी भी ट्यूब में है मुझे आवाज आ रही है संभल कर DC2 का बहारी दर्वाजा खुल गया है मुझे नहीं लगता टॉर्बेडो लोड होई होगी हमें वो टॉर्बेडो भार निकालना होगा नहीं तो वो इस छटके से अंदर ही खट जाएगी आगे के टॉर्बेडो रूम में जाने की परमिशन दीजिए उस missile को वापस बोट में ले लो सामने यू बोट है यू बोट लाएं? देखो हम कही नहीं जा रहे हैं तुमने हमें अब फसाद या है वो टिन का डबबा हमारा शिकार कर रहा है और हमें पक्का नहीं छोड़ेगा हमारी हालत मुझे ठीक नहीं लग रही हमने स्टॉप बटन भी दबा दिया है पर हम मिसाइल वापस ट्यूब में नहीं ले पा रहे है हमें बोट को उपर की तरफ पांच डिग्री घुमाना होगा शाय तब हम दर्वाजे को ठीक कर पाएंगे ठीक है कंट्रोल रूम बोट को पांच डिग्री उपर के अंगल पर गुमाओ टॉपी डो रूम हमारी बोट फाइब डिग्री उपर अंगल पर है क्या तुम दर्वाजा सही कर पा रहे हो चीफ हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन मिसाइल ट्यूब में पूरी तरह फासी हुई है अनियंज यह तुम्हारी बच्चिये से अंदर लो चीफ यह हिल नहीं रहे हैं बिल्कुल भी उस चीफ को कस के मोड़ो चीफ हम पूरी कोशिश कर रहे हैं वो वो में सिगनल दे रहे हैं अनियंज वो टेंगान हमारा शिकार कर रहा है अगर हमें इस फसी हुई मिसाइल के साथ और नीचे जाना पड़ा तो हम जमीन दुबारा नहीं देख पाएंगे अनियंज क्या हो रहा है बनमलाट तगडी है सर वो हम पर नशाना साथ रहे तुम जाके टॉबीडो रूम में हाथ बटाओ यस सर अनियंज मैं तुमें सुनने ही बार रहा बिल्ची तुम्हारे पास मदद के लिए आ रहा है मुझसे बात करो ए चीफ यह हिल गई यह अपनी द्रका से हिल रही है अरियंज उसे अंदर खीचे उसे बिल्कुल भी डीला मत छोड़ना उसने हमें उठा लिया है और जटके और यह है वाटर कैंट्स चीफ वो मिसाल हमारे कंट्रोल में बस कुछ देरोर हमारे पास और समय नहीं है वो यहां किसी भी सेकेंड आएंगे अरियंज मुझे उमीद तुन्हों से अंदर खीच लिया होगा मैं नीचे जाना है चीफ आखर नीचे हो क्या रहा है सब चाय पीने गए हैं सर वो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं तुम्हें पता है क्या चीफ मैं तुम्हारी बखवास सुन-सुन के ठक गया हूँ सच में मैं तो पहले से ही तुम्हारे कमांड से तंग आचुका हूँ तुम हद पार कर रहे हो तुम्हें पता है तुम क्या बोल रहे हैं मुझे अच्छी तरह पता है मैं क्या वो रहाऊं। चीफ, हमने उसे अंदर कीछ लिया है। ट्यूब बिल्कु सही है। ट्यूब सही है। फ्लाट नेगेटिव। फ्लाट नेगेटिव। उसे नीचे ले जाओ। लेवल आफ करो, थ्री, जीरो, जीरो पर। चीफ, हम इन चार्ट पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। यहाँ कम गहरा भी हो सकता है। साउंड हैज को अंदर कीछो। उने अंदर कीछो। हम उने खरोच नहीं पहुचा सकते हैं। टॉपीड रूम को आगे करो, मिल्ची साउंड हैज में भेजो। यहाँ इंचिन रूप में पानी तेजी से बढ़ रहा है। मिल्ची, जल्दी जाओ और कंपाट्मेंट को सुरक्षित करो। मिल्ची उसका हाथ बटाओ। जल्दी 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 जल् यह लाऌ संधिक अ करो ना Ah! इंक अ कर नधर इंब अ कर नहीं यह कर रखर रहा जोटी से कर रहा अवह उन्म और संधिक नहीं है का का कॉ elख़ है शन्म और व है ध्याव हुम आह हुम अ हुप मधि वुद कर अ कॉदा अ हुम यह पानी कंट्रोल में है 350 फिट की गहराई तक ले जाओ तल और गहराई पर अच्छी तरह से ध्यान देना गहराई कम हो सकती है अब धीरे धीरे तीन पांच जीरो की तरफ चीफ हमें शांती से काम करना होगा 350 फीट पर जा रहे हैं सारे हिस्से गहराईयों में जाने की त्यारी शांती रखे चीफ वो मेसेज याद है जो मुझे रेडियो पर जामन में मिला था उसमें से एक शब्द है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा यू रैन यू 235 आपने कभी सुना है आपने कभी सुना है लूँ आपने कभी सुना है अए नहीं प्रुई मैंने जिए चौर्दिया मुझे ये सब करना पड़ा वो जल रहा था मैंने उसे खीचने की कोशिश की लेकिन वो बीम बहुत भारी था वो आग वो धुआ वो उसमें जिन्दा चल गया जिन्दा चल गया उसमे उसने मुझसे मौत की भीक मांगी और मैं उसे दे नहीं पाया मुझे इस बात का दो कराएगा पूरी जिन्दगी ये मैंने क्या कर दिया मैं मैं अब जल्दी मरने वाला हूँ मैंने सही नहीं किया मैंने उसे जल्दी में छोड़ दिया जब तुम पहले याए थे चीफ ने चीफ ने उनकी कोई वेपाई की फोटो दिखाए थे तुमने उसे इग्णॉर कर दिया था तुम उसे जानते थे न? तुम जानते थे वो पाइलिट था और उसके बाल लाल थे उने लाल बाल से चिड़े उसके आखों पर उन लोगों ने पट्टी बांदी थी उन्हेंने उसे नीचे बिठा दिया और उनके पास तलवारे भी थी, वो लोग हैकर्स थे, वो लोग समुराइ नहीं थे, और फिर उन्होंने उसे काट दिया, काट दिया, उन्होंने मेरे सामने, वो हैकर्स थे, समुराइ, नहीं, मियो, बेच कैसा है, वो जिन्दा है, उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही है, और नब्स भी कमजोर है काफी, चीफ, आक्सिजन इतनी कम है, मैं नहीं जानता, मैंने सही किया कि नहीं, तुम ने सही किया है, लुई, तुम कमाल कर रहे हो, हम जहाज में थोड़ी और आक्सिजन मंगा लेंगे, तुम बहतर महसूस करोगे, चीफ, श्श, शान्द, थोड़ा राम कर लो, चीफ, प्लीज, मियो में कौन के पास जा रहा हूँ, ग्रे, थोड़ा आराम कर लो, जैक, चीफ, यह आपका भाई जैक है, जैक, जैक, बिरा, भाई जैक, क्या उसके, लाल बाल थे, हाँ, उसके लाल बाल है, कहा, कब, उन्हें लाल बालों से चिड़े, तुम्हारा क्या मतलब है, बेट्स, बेट्स, थोड़ा होसला रखो, बताओ तुम्हारा क्या मतलब है, वो, समुराई नहीं है, वो, हाकर्स है, मैंने उसे माड डाला, उनकी माने तो मरने के ही लाख है, बस, तुम्हारे बाई जैक को कोई भी नहीं बचा सकता था, मैंने उसे मार दिया, नहीं, तुम्ने नहीं मारा, तुम्ने बिल्कुल वही किया, जो तुम्हें सही लगा, हर रोज, एक पी ओ डबल्यो खुद से ये पूछता है, कि जिन्दा कैसे रहते हैं, साथी खुश भी, कभी कभी हमें कुछ करना पड़ता है, था कि हम अपनी जिन्दगी बचा सकें, और मैं सुचता हूँ कि मिस्टर बेट्स ने बिल्कुल वही किया, तो तुम्हें क्या लगता है, पता नहीं, माइक्रोफोन पर तो गोली लग गई है, हमें मोर्स कोट भेजने की कोशिश करनी होगी, तुम्हारा कोडिंग कैसा है, बखवास, मैं मैसेज भेजने के लिए माइक्रोफोन की यूज कर सकता हूँ, आप क्या कहना चाहते हैं, लिरिल लूलू, लिरिल लूलू, ओजन्ट, यो बोर्ट जैब डिस्ट्रॉयर वेस्ट अफ सुमात्रा, त्री डिग्री साउथ, नाइटी नाइन डिग्री इस्ट, सारा सामान पकड लिया जाए, ठीक है, अब हम दुआ करेंगे, कि हमारी टोली में से किसी को मिलाओ, ठीक है, इसे फिर साब भेजो, अब शियर है, वो सिगनल ट्रेस करके हम तक पहुँच सकते हैं, मुझे पता है, इसे फिर साब भेजो, हम ढूड़े जा रहे हैं, और बैटरी इसका क्या, बस ख़तम हो गई है, समझो, चीफ, कटर ये बोट के साथ क्या कर रहा है, उसने हमें घेर लिया है, हम पानी इंजिन के हिस्से के नीचे से ले जा रहे हैं, लेकिन, कुछ तो करना पड़ेगा, नहीं तो हम सब इस समंदर में दफन हो जाएंगे, चीफ, और चीफ, जहास का टॉर्पीड और रूम पानी से 20 डिगरी का एंगल पर है, पानी का दबाव इस जहास को चलने नहीं दे रहा, और पंप रूम पानी से भरा हुआ है, क्या मतलब ग्रीज? और हम हाई प्रेशर एर भी खोग चुके हैं, चीफ, आपको पता है न, ग्रीज का कह रहा है, इसका मतलब है कि हम वापस नहीं जा पाएंगे, तुम्हारे हैसाब से हमारे पास कितनी हाई प्रेशर एर बाकी है, मेरी ख्याल से हम 100 फीट तक बोट को ले जा पाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं चीफ, कोई सुझाव, या तो एक्जेक को वापस लाओ, या फिर कटर को छोड़ दो, तुम्हें अंदाज है तुम क्या कह रहे हो, हाँ, बिल्कुल, और कैप्टन का क्या, हम उन्हें छोड़ दे, उन्हें आइलेंड पर पहुँचकर, तुम लोगों को कुछ ओर्डर्स देने थे, कैप्टन ने मुझे तीन मुझे इंफिर्मेशन को, कौम सब बैक तक पहुचाने को कहा था, और कैप्टन की बाद हमें माननी चाहिए, तो हम वही करेंगे, जो कैप्टन ने कहा है, पर पहले, हम कटर को शिप से बाहर निकालेंगे, नहीं तो वो कमी न, हम सब को मरवा देगा, मैं समझ गया, मैं समझ गया, यह मैसेज, यह शिप के कार्गो की लिस्ट है, यू बोट के डेली पुजीशन की रिपोर्ट भी है, यह सुरिए, उनके पास रबर, टंग्स्टन, टिन, गोल्ड, मॉलिब डेनम, यू रैंज ऐसी चीज़े हैं, हम यह कह भी नहीं पार हैं, यू रैंज जमन में यूरेनियम को कहते हैं, यू टू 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 फाइफ मेटल एल्लमेंट है और रेडियो अक्टिव होता है, रेडियो अक्टिव? हाँ, और मॉलिब डिनम, लोहे और स्टील को ताकतवर बनाने के लिए इस्तिमाल किया जाता है, इससे दुश्मन की ताकत बढ़ती है और उन्हें हराना बहुत मुश्किल हो जाता है, हथियार ऐसे ही बनते हैं, अब इस यूरेनियम का जो भी मतलब हो, हमें जल से जल सतेह पर पहुँचना होगा, और ये जानकारी कौम सब पैक्ता पहुँचा कर, कैप्टन को अगा करना होगा, मैं तुम्हें याद दिला दूँ, यहां ओडर्स मेरे चलेंगे, और सारे डिसिशिन्स मैं लूँगा, तुम मेरी बोट पर कबजा नहीं कर सकते, तुम्हारी बोट? ये कैप्टन की है, इस बोट और इसके लोगों का बिल्कुल ख्याल नहीं है तुम्हें, तुमने खुद ही ये कहा था, तुम्हारे ले बस इंबॉटन है, वो वाच और मेडल, मेडल जो कि तुम्हें उची कुडसी दिलाएगा, बिल्कुल तुम्हारे बाप की तरह, स्वार्धी, लालची, धोकेबाज, ये मेरी वाच है, ये मेरी वाच है, रोबर्टी ली से अलुरदा का हो, अगर चल क्या रहा है आपर? मैं बस मिस्टर कटर को, स्वाल का सर्फिस बिल्कुल नहीं दिखता है, क्या हमारी बोट वहां तक बहुत सकती है? अगर डॉक्टर ने आपको ओफिशली रिलीज नहीं किया, तो यहां मेरे कमांड्स चलेंगे. हमारे पास केवल जहाज को 200 फीट उपर ले जाने लाइक ही फ्यूल है, एंजिन को सार्ट करना लगभग ना मुम्किन है, या कहो पागलपन, पर हम शायद इसे कर सकते हैं, तो करो, मुझे ग्रीस से बात करनी होगी, बिल्ची ग्रीस को हांड पर ले आओ, यहां मेरे कमांड्स चलेंगे, समझे आप, जब तक आपको डॉक्टर रिलीज ना करें, आप कमांड नहीं दे सकते, मेरा ओडर है कि आप वापस जाएं, यहां करके नारे खड़े हो जब इस्टर कटर, और अपनी जबान बंद रखो, ग्रीस, क्या इंजन चल पाएगा, आपका मतलब अभी, पानी के अंदर? हाँ, पानी के अंदर, हाँ, हम कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से, हमें सास लेने में दिक्कत हो सकती है, अगर कंप्रेस्टेर हमें सौफीट तक ले जाए, तो क्या तुम हमें सरफिस तक पहुचा पहूँगे? हाँ, मैं जरूर पहुचा दूँगा, आप बस अपनी सांसे संभालिए, गरीश ने कहा था, 200 फीट पर इंजन चालू करने से, बहुत सारा वैक्यूम बनेगा, और शायद यही हमें सतय तक भी ले जा पाए, ये पागलपन है, सर, ये कमांड करने के लिए फिट नहीं है, सर, इसकी बात बत सुनिए, जल्दी करो, सतय की तरफ, और जैसे हम लोग वाँ पहुचे, पहले पुल जाने के दरवाजा खुलना, और फिर में बैटल स्टेशन वाँगा, हम रेंस कॉल के पीछे नहीं चुप सकते, उस डिबबे को हमारी पॉजिशन पता है, जैसे बहतर आइडिया है तुम्हारे पास, कितने मिसाल्स बचिया हमारे पास, तुम इस काम के लायक नहीं हो, और निशाना तो तुम लगाई नहीं पाओगे, मुझे लगता है तुम्हें जोना चाहिए मिस्टर कटर, तुम कमान के लिए फिट नहीं हो, बहुत हुआ, अब इसके बाद में तुम्हारी एक भी बखवास नहीं सुनने वाला हो, तुम धंकी दे रहे हो, नहीं, मिस्टर कटर ये मेरा ओर्डर है, मुझे लगता है अब आपको जाना चाहिए मिस्टर कटर, ये बगावत है, मिल्चे, मिस्टर कटर को उनके कौटर तक ले जब, येस सर, उपर पहुँचने से पहले हमारा दम घुट जाएगा, सौफीट पर एंजिन चलाना मौत को दावत होगी, ये आत्मत्या है, मैं जहाज को बचा सकता था, हम लोग जिन्दा बच सकते थे, चीफ, उन मिसालों का क्या? हमारे पास तीन मिसाल बची है, जिसमें दूसरी वाली की नली टॉर्पेडों से खराब हो चुकी है, ठेक है, नली नूमबर एक तीन और चार भर दिये जाए, सुनिए सब लोग, जब हम सत्य चुएंगे डिस्ट्रॉयर हमें टुकडे-टुकडे करने को बेता आप होगा, तो हमें तयार है न, और वर्शियार भी, हमें जाब डिस्ट्रॉयर को धूल चटा नहीं है, तो अभी डो कक्ष में जाओ, नली नौ तीन एक चार भरो, मेरे ओर्डर के इंदिजार करो, मुझे टार्गेट की दिशा फॉरण बताओ, और अगर ओडिबा बिलकुल हमारे सामने है, तो उसकी छाती में हमें लोहा भरना है, कोई दुसरा मौका नहीं, जब एंजन चलेगा और हम मिसाइल चुड़ेंगे, फिर हम सब के लिए सास लेना बहुत मुश्किल हो जाएगा, लेकिन अगर सब कुछ ठीक रहा, तो फिर चन्दी मिंटों में सब कुछ ठीक हो जाएगा, सद्या की दिशा में, बैल स्टेशन्स, ट्यूब एक, तीन और चार भर दी गई है, सर निशाने सदे हुएं और त्यार हैं, टैंक्स मैंग लगा दो, और इसे जल्दी सतर पे लेचलो, बीस दिगरी उपर की तरफ, टैंक्स तैयार करो, बीस दिगरी आंगल बनाए रखो, मिलची 250 फीट पर, और उपर, 200, शेफ, एंजन रूम को तैयार रखो, एंजन रूम तैयार, एक सो पचास फीट पर, एक सो पच्छीज, ये धीमा हो रहा है, एंजन चालो करो, सभी आगी की दिशा में, इंजन शुरू करो, सभी आगे की ओर, हम उढ़ने वाले हैं, मिलची हाज को खोलो, फॉरण जैसे ही हम सतैपर पहुंचते हैं, आप सको, इस दो, हम सतैपर पहुंच गहें, नागल स्टेशन, इस ट्रॉप बिल्कुल सामने है, पोर्ट बाव की तरफ, दो हजार यार्ट्स पर, एक पर नज़र अखो, वो पंद्रा सो यार्ट्स पर है, रीडिंग एक बाच जुन्य, मिसाइल एक तीन चार को बाहर निकलो, दिशनों को तयार, मिसाइल एक तीन चार तयार, एक हजार यार्ट्स की दूरी, गए काम से सर, पहले फायर, पहली फायर, तीसरी फायर, तीसरी फायर, चौती फायर, चौद्धी फायड एक तेन चार्ज सीधा आगी की दिशा में वोरी तरह से टॉपीडो वान दुश्मन से साथ सेकंड्स की दूरी पर तीन सेकंड्स और ये पहला वार खाली टॉपीडो थ्री ओ एक और नाकाम टॉपीडो फोर छे सेकंड्स दो एक कोई फरेंड ने वह लाग लाग शुक्र है चेफ इसे से बोलो कि हमार ले जड़ा फ्रेश काफी बंको आकर रखे फ्रेश काफी फ्रेश एर काफी सर्व सर्व मेरे ख्याल से कुछ स्ट्रॉंग पीना बनता है मैं पेचारी कुछ मेरे लैंड बर्बन और कैलिफॉर्णिया ब्रांडी थो मेरे लबारी ले पड़ी होई है और हम तो मेटिंगों फद्म करके जैसे ही कप्तान कल पेपर अन बोर्ड होते हैं मज़े सु रहे भर पीनी है हम घर जा रहे हैं हम घर जा रहे हैं हम घर जा रहे हैं हम तो मेरे लोर्ड रहे है हम अन बगल यह है और जा रहे हैं आए ग्योहाँ लिए अरी तो फट से हैं ग्योहाँ जिए बनी। ग्यifter वर बनी बनी नड़्िक, कि हमाँ थिस अम होई वीरशैँ तक का प्युर लिए्व खना सकुषारर मिल फ्यान ना सक्ड़वगे शोच्ण है कर दो कर दो — कि रहता है। झाल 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 झाल